नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में Jaiprakash power venture limited stock को डिस्कस करेंगे। jp power ने अपने क्वार्टरली नंबर्स डिक्लेयर कर दिए हैं और जो एक्सपेक्टेशन था आ, कुछ वैसा ही नंबर दिखा है। तो इस समय एपिसोड में आगे बढ़े इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। कंटिन्यूस अंडर परफॉर्मर रहा है from past last from last six month under performer रहा है, लेकिन कंपनी की जो नंबर्स आए हैं वो काफी <clears throat> बेटर रहे हैं। यहाँ देखेंगे तो ये चूंकि लैक्स में है तो दो डिजिट को आप खुद से ही हटा दे, ठीक है, चूंकि लैक्स में है तो इसको हम करोड़ में देखेंगे। तो one three four nine, one three four nine revenue पिछले क्वार्टर लास्ट ईयर था और इस समय जो रेवेन्यू रहा है वो कितना रहा है, वो रेवेन्यू रहा है वन टू टू सिक्स करोड़, यानी रेवेन्यू में लगभग 11-12 परसेंट के डाउन ट्रेंड रहे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, और क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे देखेंगे तो ठीक ठाक डाउन ट्रेंड रहा है, लगभग 1750 से ट्वेल्व ट्वेंटी सिक्स हो गया है, तो ये लगभग लगभग 40 परसेंट के आसपास का थर्टी फाइव फोर्टी परसेंट के डाउन ट्रेंड रहे, लेकिन जो प्रॉफिटेबिलिटी रही है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 160 परसेंट के आसपास का बढ़ा है। पास्ट सितंबर में, पिछले साल सितंबर में 68 करोड़ की प्रॉफिटेबिलिटी थी, इस समय कंपनी ने 182 करोड़ के प्रॉफिटेबिलिटी डिक्लेयर करे, और यही अगर क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे देखेंगे तो 50 परसेंट डीप रहा। लेकिन ओवरऑल जो नंबर्स हैं वो ईयरली बेसिस पे ही मैक्सिमम देखे जाते हैं, और जिस प्रकार के नंबर्स रहे हैं काफी कंसिस्टेंट परफॉर्मर दिख रहा है। और यहां भी देखेंगे तो कंपनी में जो एफआई है उसकी होल्डिंग, डीआई की भी होल्डिंग बढ़ी है, पब्लिक ने थोड़े बहुत पोजीशन बेचे हैं। <clears throat> इसके अलावा देखेंगे तो कंटिन्यूअस कंपनी की कैपेक्स तो दिख ही रही है। यहाँ अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो सेल्स थोड़े वीक रहे हैं, यहाँ देखेंगे तो सेल्स 10-12 परसेंट गिरा है, लेकिन कंपनी का ओपीएम बेटर रहा है, कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी बेटर रही है। क्वार्टर क्वार्टर बेसिस के थोड़े नंबर्स इतने फेवरेबल नहीं रहे, और जो वॉल्यूम है वो तो कंसोलिडेट फॉर्म में ही वॉल्यूम दिख रहा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है चूंकि सिक्स मंथ अंडर परफॉर्मर रहा है, बाजार के सेंटीमेंट वीक है, तो हो सकता है कि एक बार आपको 15 13 जैसे लेवल्स दिखे, लेकिन अगर आप होल्ड कर सकते हैं तो ये एक अपॉर्चुनिटी है फॉर टारगेट ऑफ 20, 40, 24, 38 और 50 जैसे लेवल्स के लिए। याद रखें शॉर्ट टर्म बाजार का ट्रेंड वीक है तो थोड़ा सावधानी, लेकिन अगर आप होल्ड कर सकते हैं तो ये एक अच्छा आ, मुझे लगता है कि आ,